नमस्कार दर्शकों, अब तक जो हमारी बातचीत है वो मेष लग्न से वृश्चिक लग्न के बारहों भावों में सूर्य और बुध की युति से बनने वाले बुधादित्य योग के बारे में चर्चा हो चुकी है। आज जो हमारी बातचीत होगी वह धनु लग्न के बारहों भावों में बुधादित्य योग के प्रभाव को लेकर होगी। तो चलिए चलते हैं। बुधादित्य योग इन धनु लग्न, धनु लग्न में बुधादित्य योग देखते हैं तो धनु लग्न में लग्नेश और चतुर्थेश, व्यक्तित्व का मालिक, भूमि भवन वाहन मित्र, छल कपट का मालिक, इसमें माता का मालिक बन जाते हैं देवगुरु, देवगुरु बृहस्पति। और उन्होंने सूर्य देव को क्या दिया तो नवम स्थान, भाग्य का स्थान, पिता का स्थान, धर्म को मानने का स्थान दिया, उच्च शिक्षा का स्थान दिया, कुंडली का अत्यंत महत्वपूर्ण नवम स्थान दिया, एक त्रिकोण का स्थान दिया। और उन्होंने बुध देव को क्या दिया तो व्यापार का स्थान, जीवन साथी का स्थान, राज्य की प्राप्ति का, आजीविका स्थान दिया। तो इस लगन कुंडली में सूर्य और बुध दोनों ही अति योग कारक हैं। साथ ही सूर्य चूंकि भाग्य भाव में कारक भी होते हैं और वो भाग्येश हैं, तो वो क्या करेंगे, जिस भी भाव में बैठेंगे उस भाव से संबंधित उच्च कोटि का फल वो अवश्य देंगे। यदि हम बातचीत करते हैं कि सूर्य और बुध लगन में बैठ जाएं तो इनका क्या प्रभाव होगा। यदि सूर्य और बुध लगन में बैठ जाएं तो सर्वप्रथम ये परम भाग्यशाली योग बनेगा। कैसे? क्योंकि भाग्येश लगन के अंदर चला गया है, अग्नि तत्व का मालिक अग्नि तत्व राशि में जाकर बैठा है। साथ ही कार्य क्षेत्र का मालिक, आजीविका का मालिक और सप्तम स्थान का मालिक लगन के अंदर जाकर बैठा है। वहां से सप्तम स्थान को देखेगा, खुद के ही घर को देखेगा, ये श्रेष्ठ रह जाएगा। आजीविका का मालिक सूर्य के साथ जाकर लगन में बैठा है दिग्बली होकर, तो यहाँ पर क्या करेगा, यदि बुध अस्त नहीं हुए तो गवर्नमेंट जॉब के लिए एक अच्छा योग यहाँ पर बनेगा, गवर्नमेंट जॉब जातक के लिए अच्छा रहेगा, या फिर पिता से संबंधित जॉब जातक के लिए या व्यापार अच्छा रहेगा। व्यापार तो मुश्किल बहुत कम ही, जॉब ही जातक के लिए अच्छा रहेगा। यदि हम बात करते हैं कि सूर्य और बुध कुंडली के सेकेंड हाउस में, जहां पर दस नंबर देख रहे हैं, वहां पर बैठे हुए हों तो इनका क्या प्रभाव मिलेगा। सूर्य और बुध कुंडली के द्वितीय स्थान में होंगे तो चूंकि सूर्य भाग्येश होकर जाकर बैठेंगे धन स्थान में, वाणी स्थान में, परिवार के स्थान में, जातक धन धान्य से परिपूर्ण होगा, वाणी काफ़ी प्रभावशाली होगी और वाणी का कारक बुध भी जाकर बैठेगा, सो वो क्या करेगा, अगर यदि अस्त नहीं हुआ न हुआ हो तो वो भी अच्छा प्रभाव ही देगा, क्योंकि राज्य मालिक और वैसे तो जीवन साथी का मालिक अपने से अष्टम स्थान में गया है, तो थोड़ी बहुत वो ऐसा कभी कई बार स्थिति ला देता है कि जीवन साथी जो भी जिस जिसकी भी जो जन्मपत्री बनती हो, यदि पुरुष की जन्मपत्री हो तो उसका जीवन साथी स्त्री हो जाएगा और यदि स्त्री की जन्मपत्री हो तो उसका जीवन साथी पुरुष हो जाएगा। तो कई बार ये नहीं अपमान करते समय, अपने जीवन साथी को अपमान करते समय ये नहीं देखते हैं कि मैं इन्हें कहाँ और किस स्थान पर अपमान कर रहा हूँ। अब हम बातचीत करते हैं कुंडली के थर्ड हाउस में। भाग्येश अपने से सप्तम स्थान में जाकर बैठा है, राज्य प्राप्ति का मालिक जाकर बैठा है मेहनत के घर में। कर्म का मालिक मेहनत के घर में गया, आजीविका का मालिक मेहनत के घर में गया है, तो ये क्या करेगा, मेहनत से कर्म और कर्म से भाग्य, ये तीनों साथ देगा। यहाँ पर बैठा सूर्य अपने सातवीं दृष्टि से अपने ही घर को देखेगा, भाग्य स्थान को, सो मेहनत से भाग्य साथ देगा, इसमें किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। यदि हम बातचीत करें चतुर्थ स्थान में तो यहाँ पर बुधादित्य योग नहीं बन पाएगा, क्योंकि यहाँ पर बुध नीच राशि का हो जाएंगे, साथ ही बुध अस्त भी होगा तो नीचे तो उसका अवश्य कम प्रभाव होगा, साथ में उसका व्यापार में बढ़, व्यापार चलने में दिक्कत, आजीविका के क्षेत्र में, कार्य क्षेत्र में विलंब, ये समस्या यहाँ पर बुध देंगे यदि सूर्य से अस्त भी हुए या नीच भी हुए तो। और यदि यहाँ पर सूर्य की बात करूँ तो सूर्य दसम भाव से दिग्बल स्थान को देखेंगे, अपने ही दिग्बल स्थान को, सो ये उनके लिए अच्छा रह जाएगा। यदि हम बात करें कुंडली के पंचम स्थान में तो भाग्येश नवमेश अपने से नवम स्थान में जाकर गया है, ये भाव बलि से मिल गया। भावत भाव नियम के अनुसार वो अपने से नवम स्थान में जाकर गया है। उच्च शिक्षा का मालिक शिक्षा के घर में गया है, विवेक स्थान के घर में गया है, संतान के घर में गया है, शिक्षा के घर में गया है। तो ये क्या करेगा, केवल संतान के लिए कष्ट रहता है, गर्भ, क्योंकि पेट का स्थान भी चूंकि कुंडली के में के पंचम भाव से पेट का भी विचार किया जाता है, सो यहाँ पर वो क्या करेगा, गर्भ को जलाने का काम करता है और प्रथम गर्भ शायद नष्ट भी कर देता है अधिक मामलों में देखा जाए तो। और यदि हम बातचीत करें यहाँ पर बुध की, तो बुध का भी श्रेष्ठ प्रभाव रहेगा। पंचमेश होकर नवमेश होकर एक पंचम भाव में गया है सूर्य, और पंचमेश हो सप्तमेश होकर बुध, दसमेश होकर बुद्धि के ऊपर बैठा है, ये प्रेम विवाह के लिए भी अच्छा रहेगा, लेकिन सूर्य बैठेगा तो कहीं अच्छा नहीं करेगा। छठे भाव में बुधादित्य योग नहीं बनेगा, हालांकि गवर्नमेंट जॉब के लिए अच्छा रहेगा क्योंकि छठे भाव से भी गवर्नमेंट जॉब का विचार किया जाता है, किंतु कार्य क्षेत्र का भाग्य चला गया जाकर छठे स्थान में, रोग स्थान में, ये भाग्य को थोड़ा सा स्लो करेगा और भाग्य को कमजोर करने की कोशिश करेगा। साथ ही सप्तमेश दाम्पत्य जीवन का मालिक चला गया है, जीवन साथी का मालिक चला गया रोग स्थान में, सो जीवन साथी को रोग ये सदैव देगा, कर्जे में सदैव डालेगा। अब बात करते हैं कुंडली के सप्तम स्थान में। जब सप्तम स्थान में बुध बैठेंगे तो यहाँ पर खुद के राशि में बैठने के कारण भद्र नामक महापुरुष राजयोग का निर्माण ये अवश्य करेंगे। और यदि बात करूं सूर्य के साथ, तो भाग्येश होकर चूंकि सूर्य सप्तम स्थान में बैठे हैं तो जीवन साथी अत्यंत गवर्नमेंट जॉब वाला या सरकार से संबंधित ऐसे कई कार्यों में जिसमें सरकार से संबंधित ऐसे कई कार्य आते हैं उसमें कार्यरत देखने को मिल सकता है और जीवन साथी भाग्यशाली ही मिलता है। अब बात करते हैं कुंडली के अष्टम स्थान में। यहाँ पर भाग्येश अपने ही घर से द्विद्वादश यानी कि विनाश भाव में गया है, अपने ही घर से, वैसे तो मित्र की राशि में गया है किंतु अपने ही घर से द्विद्वादश का संबंध बना रहा है, विनाश का स्थान का संबंध बना रहा है। तो यहाँ क्या करेगा, यहाँ कभी भी जातक को भाग्य साथ देने में बहुत दिक्कत करेगा। भाग्य हमेशा भाग्यहीन ऐसा नहीं कि जातक नहीं होता, किंतु जातक को ऐसे स्थिति में जब भाग्य अष्टम स्थान में चला जाए तो जातक को एक बात सदैव याद रखनी चाहिए कि उसे संघर्ष जो है, मेहनत जो है, उसे गले का हार बना लेना चाहिए, क्योंकि जितना ही संघर्ष होगा तब जाकर भाग्य कुछ आगे बढ़ेगा। साथ ही आजीविका का जाकर बैठा है कुंडली के अष्टम स्थान में, जीवन साथी का मालिक गया है अष्टम स्थान में। यहाँ पर जाकर ये क्या करेगा, अष्टम स्थान में जाने के बाद ये यहाँ पर क्या करेगा कि वो भी दाम्पत्य जीवन के लिए वो भी खराब है। भाग्य स्थान में भाग्य स्वराशि का हो जाएगा और सप्तमेश भाग्य स्थान में चला जाएगा, कार्य क्षेत्र का मालिक भाग्य स्थान में चला जाएगा। यहाँ पर अत्यंत बुधादित्यों का श्रेष्ठ प्रभाव मिलेगा। यहाँ पर बुधादित्यों का सर्वश्रेष्ठ प्रभाव देखने को क, क, मिल सकते हैं। यहाँ पर जो बुध बैठेंगे वो सप्तमेश होकर भाग्य स्थान में गए हैं, कहना ही नहीं, जीवन साथी भाग्यशाली, व्यापार में काफ़ी बढ़ोतरी, व्यापार की कभी भी किसी तरह की कोई उत्पन्न समस्या नहीं होगी। हाँ, यहाँ पर बुध जब बैठेंगे तो वैसे खुद की राशि में बैठेंगे, लेकिन यदि उस बुध यहाँ पर अस्त हो गए, सूर्य से अस्त हो गए, सूर्य चूंकि इस भाव में बुध सूर्य स्वराशि का बैठेंगे और बुध यहाँ पर अस्त हो जाएंगे तो यहाँ पर क्या करेगा, क्योंकि पिता का भी स्थान है, सो पिता को त्वचाजन्य संबंधित और जीवन साथी को त्वचाजन्य संबंधित देगा, क्योंकि कई शास्त्रकारों ने और कई ऋषि महर्षियों ने कुंडली के दसम स्थान से पिता का विचार करने को करने का नियम बनाया है और दाम्पत्य जीवन का सप्तम स्थान में, तो ये दोनों का मालिक होने के कारण और पिता भाव में जाने के कारण, भाग्य स्थान में जाने के कारण जीवन साथी तो भाग्यशाली मिलेगी, लेकिन त्वचा जन्य संबंधित देती ही रहेगी। आ जाइए कुंडली के दसम स्थान में। यहाँ पर बुध उच्च का स्वराशिस्थ हो जाएगा और भाग्येश होकर दसम स्थान में दिग्बली होकर सूर्य बैठेगा, उच्च कोटि का बुधादित्य राजयोग बनेगा। ये फिक्स है, आप लिख लीजिए। इस लग्न में यदि बन जाए दसम स्थान में तो जातक का गवर्नमेंट जॉब होकर ही रहती है, ये फिक्स है, यदि अच्छी अवस्था में हो तो। अब ऐसा नहीं कि उसके साथ राहु शनि केतु भी आकर बैठ गया या कहीं से निगेटिव मंगल का भी प्रभाव आ गया तो यहाँ पर कमजोर ही आएगा फल, बहुत ज़्यादा श्रेष्ठ प्रभाव नहीं कहा जा सकता। किंतु यहाँ पर हर तरीके से अच्छा रहेगा। भाग्येश चला गया कर्म स्थान में, जातक पिता के आशीर्वाद से क्या करेगा, आगे बढ़ेगा। और बात करते हैं यहाँ पर भद्र नामक महापुरुष योग भी बन जाएगा, तो उससे जातक का जातक बैंकिंग सेक्टर में, चार्टेड अकाउंट में, बुध से संबंधित कार्यों में जाएगा। यदि व्यापार भी करे तो, तो भी श्रेष्ठ आएगा, और यदि गवर्नमेंट जॉब में जाए तो बैंकिंग सेक्टर, चार्टेड अकाउंट जो कि बुध से संबंधित है, तो इसमें जो है जाने से जातक को श्रेष्ठ सफलता मिल सकती है। वैसे अन्य स्थितियां भी कुंडली का विचार करने, ग्रहों की दसम स्थान पर क्या दृष्टि है, पंचम स्थान पर कैसे ग्रह बैठे हैं, उनका देखना अति आवश्यक है। अब बात करते हैं कुंडली के एकादश स्थान में। वैसे तो भाग्येश आय स्थान में गया है, लक्ष्मी स्थान में, कभी पैसे की कमी नहीं होने देता, किंतु यहाँ पर ये नीच का हो गया है। यहाँ पर जाने के बाद सूर्य नीच का हो रखा है, चूंकि सूर्य यहाँ पर जाकर नीच का हो रखा है, सो बड़े भाई बहन से मनमुटाव कराएगा। सप्तमेश एकादश स्थान में गया तो श्रेष्ठ यहाँ पर बुधादित्य प्रभाव नहीं कहा जा सकता। यदि सप्तमेश और दसमेश बुध अस्त हो गया तो यहाँ पर बहुत श्रेष्ठ प्रभाव हम नहीं कह सकते, क्योंकि बुध का प्रभाव तो कम हो ही जाएगा, साथ में सूर्य का निगेटिव प्रभाव मिलेगा। हाँ, यदि शुक्र भी भाग्य स्थान में आ जाए तो सूर्य और शुक्र का एक्सचेंज हो जाए तो नीचभंग राजयोग भी बनेगा और पैसे के मामले में भी अच्छा हो जाएगा। एक दूसरे का लाभेश और भाग्येश का एक्सचेंज परिवर्तन होना अत्यंत श्रेष्ठ हो जाएगा। लाभ धन के लिए जीवन में कोई कमी नहीं। कुंडली के ट्वेल्थ स्थान में यहाँ पर भी नहीं बन पाएगा बुधादित्य योग, किंतु यहाँ पर विदेश सेटलमेंट के लिए अच्छा रहेगा। बहुत ज़्यादा अच्छा श्रेष्ठ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि छोटी मोटी विदेश यात्रा का विचार जिस भाव से किया जाता है वो भाव है कुंडली का नवम स्थान और कुंडली का ट्वेल्थ स्थान, वहाँ से भी विदेश सेटलमेंट का विचार किया जाता है। तो एक मालिक, एक विदेश स्थान का मालिक तो दूसरे विदेश स्थान में चला गया और मित्र राशि में भी गया, ऐसा नहीं है, किंतु बुरे भाव में गया है और साथ ही सप्तमेश होकर ट्वेल्थ स्थान में गया है और वहाँ पर जाकर सूर्य से अस्त हो गया, मंगल से दृष्ट हो गया, केतु से दृष्ट हो गया, शनि के साथ बैठ गया, तो ये डिवोर्स करा ही देगा मैरिज लाइफ में। इसमें किसी प्रकार की अन्य कोई डाउट, कोई समस्या नहीं है। तो इस लग्न कुंडली में एक दो भावों को छोड़कर, जैसे कुंडली का चतुर्थ स्थान, छः, आठ, कुंडली का एकादश और द्वादश, इन पांच स्थानों को छोड़कर अन्य सभी भाव में उच्चतम और उच्च कोटि का बुधादित्य योग देखने को मिला। हालांकि यहाँ पर पंचम भाव में गर्भ के लिए सूर्य हानिकारक है और सप्तम भाव में ये दाम्पत्य जीवन के लिए हानिकारक है। इस स्थिति में जब भी किसी की जन्मपत्री में सूर्य सप्तम स्थान में होता है तो उसका जो भी जीवन साथी हो, जीवन साथी है, वो कभी उसका जीवन साथी हर किसी का बात मान लेगा, पर उसका नहीं बात मानने वाला है, ये फिक्स है, निश्चित। तो ठीक है, ये आज हम लोगों ने जाना धनु लग्न की कुंडली के बारहों भाव में बुधादित्य योग के प्रभाव के बारे में। अगली बार जब हमारी बातचीत होगी तो मकर लग्न के बारहों भाव में बुधादित्य योग के प्रभाव को लेकर होगी। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। नमस्कार।